नमस्कार, मैं हूँ नारायण शर्मा और आप देख रहे हैं AINS News 24 channel. अब खबरें विस्तार से।
भगवान महावीर की जयंती कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शामिल हुए। यहां उन्हें जैन समाज का संपूर्ण समर्थन मिलने का आश्वासन दिया गया और विजयी भव का आशीर्वाद भी प्रदान किया गया। जैन समाज द्वारा आयोजित महावीर जन्म कल्याणक कार्यक्रम में जैन समाज के गुरु ने प्रधानमंत्री की तारीफ भी की और उन्हें विजयी होने का आशीर्वाद दिया। इस मौके पर सैकड़ों की संख्या में जैन समाज के महिला पुरुष उपस्थित रहे।
मेरा देव मेरा देश मेरा भारत। और सब लोग मेरी बात को समझिए, सबका साथ सबका विकास, सबका साथ सबका विकास, मोदी का उद्देश्य। मेरा देव मेरा देश मेरा भारत महादेश, मेरा देव मेरा देश। हाँ ध्यान रखिए, हाथ जोड़िए, बोलिए जैन समाज, जैन समाज हर बार मोदी का परिवार। हाँ।
छत्तीसगढ़ के राज्यसभा सदस्य राजिव शुक्ला ने आज राजीव भवन में पत्रकारों से बातचीत की और कहा कि भारतीय जनता पार्टी के नेता छत्तीसगढ़ में आकर भ्रम फैला रहे हैं। उन्होंने कहा कि अगर भाजपा के नेताओं की माने तो 2014 के पहले देश में कुछ था ही नहीं, सब कुछ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आने के बाद ही हुआ है। उन्होंने कहा कि देश को यहां तक लाने में पूर्व के सभी प्रधानमंत्रियों का योगदान है, लेकिन भाजपा को उनका नाम लेने में दिक्कत होती है।
आज जो कुछ देश में है ये सब जो है जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, लाल बहादुर शास्त्री, पीवी नरसिम्हा राव, मनमोहन सिंह जी और मैं अटल जी का भी नाम लूंगा, अटल बिहारी वाजपेयी का। इनको शर्म आती है अटल बिहारी वाजपेयी का नाम लेने। ये अटल बिहारी वाजपेयी को अपना नहीं मानते, लेकिन मैं कहता हूँ उनके जमाने में भी काम हुआ, सड़कों का काम बहुत अच्छा हुआ था। तो मैं कहता हूँ इन सब प्रधानमंत्रियों का योगदान है। और 2014 के बाद देश थोड़ा बना है। ये तो ऐसा करते हैं कि 2014 से पहले, मोदी जी के आने के पहले देश कुछ था ही नहीं, सिर्फ जो है जंगल था और खेत थे, सब कुछ। रेल भी उन्हीं ने बनाई, जहाज भी उन्होंने ही बनाए, सेना भी उन्होंने बनाई, बैंक भी उन्होंने, सब कुछ के जमाने बना। तो ऐसा माहौल बना दिया मीडिया के जरिए कि जो, जो ये असत्य का प्रचार है, झूठ जो फैलाया हुआ, तो मैं कड़े शब्दों में इस तरह की बयानबाजी का निंदा करता हूं, क्योंकि आज उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष नड्डा जी ने भी इस तरह की गलत बयानबाजी की। मैं चुनौती देता हूं कि कांग्रेस के घोषणा पत्र में कहीं ये दिखाएं कि अगर कहीं ये कुछ लिखा हुआ जो उन्होंने बोला है। सबसे पहले तो ये बात मैं रखना चाहता हूं।
प्रधानमंत्री का दो दिवसीय छत्तीसगढ़ प्रवास और रायपुर में स्टे प्रशासन के लिए किसी चुनौती से कम नहीं है। बता दें कि एयरपोर्ट से राजभवन तक प्रधानमंत्री को लाने और ले जाने को लेकर पुलिस ने यातायात रूट चार्ट तैयार किया है। इसी के हिसाब से प्रधानमंत्री का कारकेड चलेगा। इसे लेकर पुलिस प्रशासन ने काफ़ी तैयारियां की। ब्रीफिंग और बैठकों का दौर चला। यातायात के जवानों को विशेष दिशा निर्देश भी दिए गए ताकि किसी भी प्रकार की चूक होने न पाए।
निश्चित तौर पे जैसा कि प्रधानमंत्री जी का सुरक्षा का जो श्रेणी है और उनको जो थ्रेट है उसके हिसाब से हमारी तैयारी चल रही है और रूट पे उनको लेके आना है एयरपोर्ट से राजभवन तक। उसके लिए हम लोग तैनात कर रहे हैं। आज ये ब्रीफिंग हो रहा था, अभी ब्रीफिंग के बाद अभी जाएंगे आज और ये अपने अपने मौके पे ड्यूटी पे तैनात हो जाएंगे आ, शाम के समय पे। और रियल टाइम पे आज एक रिहर्सल है हमारा, उसके लिए हम लोग तैयारी कर रहे हैं।
छत्तीसगढ़ गृह निर्माण मंडल द्वारा पिरदा में बनाई गई कॉलोनी में रहवासियों का भरी गर्मी में बुरा हाल है। यहाँ पानी की किल्लत अब जान पर बनाई है। रहवासियों ने बताया कि इतनी बड़ी कॉलोनी में पानी आपूर्ति के लिए दो मोटर लगाए गए थे, लेकिन दो साल पहले एक मोटर खराब होने के कारण उसे रिपेयर के लिए ठेकेदार द्वारा निकाल लिया गया, जो आज तक नहीं लगाया गया। यहाँ रह रहे लोगों ने ठेकेदार पर मनमानी का आरोप लगाया और हाउसिंग बोर्ड के अधिकारियों द्वारा समस्याएं न सुनने की शिकायत की।
यहाँ कल से बोर जो है ख़राब है। ठेकेदारों को कुछ अधिकारी कर्मचारियों को फ़ोन करने के बाद भी अभी तक बोर जो है बना नहीं है। यहाँ वहाँ बहुत अफरा तफरी का माहौल है। यहाँ बहुत छोटे छोटे बच्चे 160 यहाँ पर फ्लैट्स हैं, जिसमें लगभग 500 से ज़्यादा लोग यहाँ निवास करते हैं और पानी के नाम से इतने लोग त्रस्त हैं तो बच्चे छोटे छोटे बच्चे लोग रो रहे हैं। यहाँ पर दो बोर है। यहाँ रमेश यादव करके कोई ठेकेदार है, उसको दो साल पहले उसको अपन बोले थे कि एक जो बोर को निकाल के ले गए हो उसको जल्दी से लगा दो करके, हाँ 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 बोल बोलता है। वहाँ के अधिकारी लोग भी गोल मोल जवाब देते हैं और न तो यहाँ कोई किसी प्रकार के कोई साफ़ सफाई है। यहाँ देखोगे तो बिल्डिंग जो इतना ख़राब, इतना जर्जर हो गया है, उसका कोई मेंटेनेंस नहीं है। यही स्थिति है। और यहाँ ठेकेदार के अंदर में जो लोग कर्मचारी इलेक्ट्रीशियन से लेकर के ये लोग किसी का सुनते नहीं है, फ़ोन करने से लोग उठाते भी नहीं है। ये स्थिति है। तो अब पता नहीं, यहाँ तो शायद लोग नहीं रह पाएंगे, ऐसा स्थिति मेरे को लग रहा है।
पुलिस कॉलोनी में पानी के दिक्कत चलत हे। दो बोर होए के बावजूद भी एक बोर चालू है, एक बोर परमानेंट बंद कर दे हे एमन ह। इंकर मन के बहुत मनमानी चलत हे ठेकेदार मन के।
बरसात में भी साफ सफाई न होने के कारण बीमारियां फैलने के आरोप भी Pirda Housing Board Colony के लोगों ने लगाए।
छत्तीसगढ़ के मुंगेली जिले के Lormi में भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने बिलासपुर लोकसभा के भाजपा प्रत्याशी के पक्ष में चुनावी रैली की। इस मौके पर उनके साथ उप मुख्यमंत्री अरुण साव, विधायक धरमलाल कौशिक, धर्मजीत सिंह समेत भाजपा के कई नेता उपस्थित रहे। जनसमूह को संबोधित करते हुए भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने केंद्र सरकार की योजनाओं के महत्व और उसके लाभ के बारे में बातें साझा की। साथ ही संकल्प पत्र की गारंटियों के बारे में भी बताया।
आप बिजली का बिल अभी भरते हैं ना, भरते हैं ना बिजली का बिल भरते हैं ना। अब सूर्य योजना के तहत, घर सूर्य योजना के तहत अब घरों पर सौर ऊर्जा आएगी, आपको बिजली मुफ्त मिलेगी और जो एक्स्ट्रा बिजली पैदा करोगे वह बिजली आपको बेचने का भी अधिकार होगा। ये फर्क आएगा, इसको भी आप ध्यान में रखिए। और इसी तरीके से तीन करोड़ बहनों को मोदी जी ने कहा है कि मैं लखपति दीदी बना के छोड़ूँगा। तीन करोड़ बहनों को। और मोदी की गारंटी, गारंटी पूरे होने की गारंटी है। इसीलिए प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि चलती रहेगी और उसमें हम लोगों ने भी जोड़ा है, छत्तीसगढ़ ने भी जोड़ा है और धान की कीमत बढ़ाई, वो तो किया ही है। तो इस तरीके से आपने इन सारी बातों को आगे बढ़ाया है। मैं यहां छत्तीसगढ़ के बारे में भी बताऊंगा, तीन महीने में क्या फर्क आया है। तीन महीने में धान की खरीदी के आधार पर प्रति एकड़ उन्नीस हजार दो सौ सत्तावन रुपए आपको अनुदान के रूप में दिया गया और चौबीस लाख पचहत्तर हजार किसानों को तेरह हजार तीन सौ बीस करोड़ रुपए पहुंचाने का काम किया गया। पत्रकार बंधुओं, नोट कर लेना, धान की खरीदी प्रति एकड़ उन्नीस हजार दो सौ सत्तावन रुपए और चौबीस लाख पचहत्तर हजार किसानों को तेरह हजार तीन सौ बीस करोड़ रुपए ये देने का, भुगतान करने का काम पिछले तीन महीने में हमारी सरकार ने किया, छत्तीसगढ़ की सरकार ने किया। हम।
छत्तीसगढ़ कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज ने प्रधानमंत्री के छत्तीसगढ़ आगमन पर खुला पत्र लिखकर सत्यपाल मलिक के आरोपों का जवाब मांगा। दीपक बैज ने पूछा कि पुलवामा हमले को जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने केंद्र की लापरवाही बताया था, सरकार ने इसका खंडन क्यों नहीं किया। कांग्रेस अध्यक्ष ने यह भी पूछा कि जनता से इन सब विषयों पर प्रधानमंत्री बात कब करेंगे, ये देश की जनता जानना चाहती है।
ये थे आज के प्रमुख समाचार। आप देख रहे थे हमारा लोकप्रिय यूट्यूब चैनल AINS न्यूज़ 24। अब हमें इजाज़त दीजिए कल तक। रोजाना की ताज़ा खबरों के लिए आप देखते रहिए हमारा लोकप्रिय यूट्यूब चैनल। हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। नमस्कार।